नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Fashion में। दोस्तों इस वीडियो में shirt की कटिंग करने जा रहे हैं, फिटिंग की shirt है। तो इसकी नाप मैं आपको बता देता हूँ, साढ़े सत्ताईस लंबाई है, सैंतीस सीना है, साढ़े दस इसका सामना है चेस्ट। कमर की नाप ली नहीं है, कमर की नाप आप चाहें तो ले सकते हैं। कमर की नाप हम इस फंटी से निकाल देंगे। साढ़े तेईस आस्तीन है, साढ़े सत्रह इसका तीरा है और साढ़े चौदह इसका गला है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपना कपड़ा सीधा करेंगे। ये जो फंटी दिख रही है ये हमको सीधी सीधी इसमें लगाना होती है। अब ये देखिए सवा दो मीटर कपड़ा है और इसको हमने डबल अब ऐसे कर रखा है डबल में। अब उसके बाद हम सबसे पहले कपड़ा अपना सीधा कर लेंगे। तो जैसा कि यह हमने कपड़ा अपना सीधा कर लिया। अब उसके बाद ये किनारा है, इसको छोड़ कर आप डेढ़ इंच और इसको रख सकते हैं। किनारा छोड़ने के बाद ये आपको निशान लगा लेना है, ये अंदर फोल्ड के लिए हो हो जाएगा। अब देखिए जितना भी हमारा चेस्ट है सीना, उसका चौथाई आपको कर देना है। इसका सैंतीस सीना है, साढ़े अठारह हुआ उसका आधा, और उसके आधे हुए हैं सवा नौ। अब इसमें देखिए अगर लूज shirt है किसी की तो आप इसको सवा नौ ही रखें, तो और अगर आप किसी की फिटिंग में है तो आप इसको नौ इंच रखें, यानी कि हमने तीन सूत कम कर दिया, क्योंकि ये फिटिंग में थोड़ी सी है इसलिए हम सवा नौ नहीं करेंगे। अगर किसी की लूज shirt है तो आप सवा नौ ही रख दें, इसका चौथाई। ओके, तो इतना काम समझ में आ गया। अब हम इसका रखेंगे चेस्ट, जो कि है हमारा सवा नौ, ये हमने रख दिया। अब इसका सामना हमने नापा है, सामना इसका साढ़े दस, तो सामना आपको ज़रूरी नापना होता है, सामना नहीं नापेंगे तो किसी की shirt ढीली या टाइट हो सकती है। किसी का मान लीजिए सामना आपने अपने हिसाब से रख दिया फिटिंग की shirt में दो इंच का छोड़ दी लूजिंग, तो और कोई आप फिटिंग में पहनता है तो उसकी ढीली हो जाएगी shirt, या फिर आपने बहुत ज़्यादा कम कर दिया और वो इतनी नहीं पहनना चाहता है फिटिंग में तो भी आपकी shirt टाइट हो जाएगी, तो प्रॉब्लम उसमें होती है। तो ऐसे में आपका उसका सामना नापना होता है। तो सामना हम चेस्ट के पास, तो सामना इसका साढ़े दस है, तो साढ़े दस की इतनी लूजिंग आ रही है, तो हम इसको आधा इंच और दबाव के लिए छोड़ देते हैं। ये इधर साइड में हो गया, इतना हमारा काम हो गया। अब हमारे लंबाई का निशान जो है वो भी हम लगा लेते हैं। लंबाई है हमारी साढ़े सत्ताईस और साढ़े सत्ताईस में ऊपर की जो कंधी है उसका आपको दबाव छोड़ना है। तो ऊपर के कंधी का हम आधा इंच दबाव छोड़ देते हैं, तो साढ़े सत्ताईस है तो इसका हम अट्ठाईस कर देंगे। और हमारी ओपन shirt है तो नीचे हम एक इंच छोड़ देंगे इसके लिए, क्योंकि इसकी फोल्ड होगी तो बिल्कुल सही आ जाएगी।
इतना काम होने के बाद अब बचा है हमारा तीरा। तो देखिए तीरा है हमारा साढ़े सत्रह, तो साढ़े सत्रह के आधे हुए हैं पौने नौ। आप ऐसा करके भी नाप सकते हैं, जैसे कि ये साढ़े सत्रह है, इसको इंची टेप डबल करा तो यहाँ पर ये देखिए पौने नौ आ गए, तो पौने नौ आपको रख देना है। प्लस इसमें आधा इंच हम और दबाव छोड़ देंगे जो कि हमारा दबेगा, तो हो गया हमारा सवा नौ, तो इतना हमने रख दिया। तो दोस्तों अब हम लगाते हैं अपना कलर का निशान। तो कॉलर है हमारा साढ़े चौदह, साढ़े चौदह का पाँचवा हिस्सा हुआ है तीन इंच में एक सूत कम, लेकिन हम उससे भी एक सूत कम रखेंगे। है कभी कभार हमारा हाला जो है वो बढ़ जाता है, तो ऐसे में हम पौने तीन ही रखेंगे, तो यानी कि एक सूत कम। तो पौने तीन हमने चौड़ाई कम रख दी, पौने तीन हमने लंबाई। तो अब देखिए कंधी हम गिराएंगे अपनी पौने दो इंच। बहुत से लोग दो इंच रखते हैं, लेकिन हम पौने दो रखते हैं। पौने दो में मेरा परफेक्ट आता है ये। तो इधर साइड में देखिए कितना है, नौ इंच, इधर साइड में कितना है, नौ इंच का ये निशान लगा लेना है। उसके बाद हमको ये सीधी लाइन खींच लेना है। अब देखिए यहाँ पर हमारी ये फिटिंग में shirt है, तो पौन इंच हम कम कर देंगे और निशान लगाएंगे और यहाँ से यहाँ पर इसको रखेंगे सीधा, और यहाँ पर हम गुलाई देंगे अच्छे से। उसके बाद यहाँ से यहाँ पर हम मिलाएंगे इसको क्रॉस में। तो यहाँ पर एक बार नाप लेना है, सवा नौ यहाँ पर आ रहा है, तो यहाँ से ही हम इसको काटेंगे। अब इसके बाद हम ये वाली राउंड करेंगे। अब जितना इधर है अट्ठाईस इंच, इधर अभी हमको अट्ठाईस इंच का निशान लगा लेना है एक, और उसके बाद सीधी लाइन खींच लेनी है यहाँ पर इस तरीके से, और यहाँ पर। अब ये जो है यहाँ पर देखिए हमारा ये ग्यारह इंच था सामना। देखिए ये फिटिंग में shirt है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको ग्यारह इंच नहीं रखेंगे, क्योंकि चेस्ट ज़्यादा होता है और किसी की कमर कम होती है तो नीचे का धड़ कम होता है और ऊपर का ज़्यादा होता है, तो हमको उसी हिसाब से रखना होता है। इसीलिए हमने बताया है ना, क्योंकि हमने कमर की नाप नहीं ली, क्योंकि ये shirt की नाप ली हमने। किसी की मतलब वैसे नाप लो तो, तो हर चीज़ नाप सकते हो। अब किसी की shirt आई है नाप के लिए तो उसमें प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसमें हमने shirt की नाप ली है। तो हम इसमें क्या करेंगे, ग्यारह इंच है वैसे ये, तो हम इसमें आधा इंच कम कर देंगे, साढ़े दस यहाँ पर रखेंगे। तो नीचे साइड हमारी कम रहेगी और चेस्ट हमारे जैसे कि ज़्यादा होता है किसी का, तो चेस्ट हमारा ज़्यादा रहेगा। उसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ से फंटी लगा देना है गुलाई में। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आई है हमारी साढ़े दस और यहाँ पर हमारी आई है दस इंच और यहाँ पर हमारी आई है ग्यारह इंच। तो ये बिल्कुल ही फिटिंग में रहेगी। अब हमको ऐसा करके रख के एक बार काट लेना है इसको।
तो देखिए हमको यहाँ से नहीं काटना होता है, हमको यहाँ से लगभग दो इंच ऊपर से ऐसे करके इसको काटना है। और ये गुलाई में। तो ये हमारी कट गई इधर साइड में shirt, नीचे से हम काट देंगे इधर से। अब हम बैक जब काटेंगे तब हम इसकी ओपन करेंगे। किसी की अगर फिटिंग में shirt रखना हो तो ये जो गुलाई वाली ज़्यादा फंटी होती है तो ये सबसे बेस्ट रहती है। इसका आप यूज करेंगे इस तरीके से तो एकदम गुलाई में ही कमर कमर की तरह ही बिल्कुल ये शेप दे देगा एक। और ये फंटी लगाना ज़रूरी होती है। और जिसका पेट होगा थोड़ा सा यहाँ पर पेट निकला होगा तो उसका नीचे का धड़ नहीं कम होता है, तो एक बराबर ही होते हैं। तो ऐसे में आपको हल्की फंटी लगाना है और सीधा सीधा रख देना है, नीचे हमको कम नहीं करना है, इसका आपको ध्यान रखना है। जैसा कि यहाँ पर ग्यारह है, अब किसी का हल्का सा पेट है या फिर सीधी सीधी है किसी की shirt, या फिर जो है किसी कमर कम नहीं है, और कमर कम नहीं होगी तो नीचे का धड़ भी नहीं कम होगा। तो ऐसे में आपको जितने यहाँ पर रखना है उतनी ही आपको यहाँ पर रख देना है और हल्की सी फंटी लगा देना है। हल्की वाली जो इससे हल्की वो फंटी आती है वो वाली आपको लगाना है, फिर ये वाली नहीं लगाना है, इसका आपको ध्यान रखना है। इस इसमें क्या है, इसमें आपको देखिए ये ग्यारह है यहाँ पर और यहाँ पर ये दस है, एक इंच कम हो गई कमर के पास, और यहाँ पर साढ़े दस है, यानी कि आधा इंच कम हुई है। क्योंकि जिसका चेस्ट ज़्यादा होगा और कमर कम होगी तो नीचे का हिस्सा चेस्ट के हिसाब से चेस्ट इतनी नहीं है तो उसके थोड़ा सा कम है, तो आधा इंच हमने नीचे से कम कर दिया। वरना नीचे क्या है ऐसे करके फैल जाती है एकदम shirt, क्योंकि किस किसी की यहाँ पर कम है, है और कमर के पास तो आपने सही रखी है, ऊपर भी सही है, और नीचे जाके फैल गए ऐसे करके तो वो बहुत बुरी लगती है shirt, तो ऐसा नहीं करना है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।